स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आज आपके लिए लेकर के आया हूँ realme का washing machine, जिसका मैं आज रिव्यू करूँगा और आपको बताऊँगा कि ये washing machine कैसा है और कैसे काम करता है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इस washing machine को। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसकी डिज़ाइन की और इसके कलर ऑप्शन की। तो दोस्तों इसमें तीन कलर ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जो कि मैंने ग्रे का लिया है, ग्रे कलर। और इसकी डिज़ाइन की मैं बात करूं तो आप फ्रंट में देखेंगे कि इसकी डिज़ाइन वो किस तरह से की गई है, काफ़ी अच्छे से बनाया गया है इस washing machine को, जो बेहतरीन लुक देता है आपको। और इसकी साइड से मैं अगर आप बात करूं तो आप साइड से भी इसको देख सकते हैं कि ये किस तरह से इसको बनाया गया है। और यहाँ पर आपको पकड़ने के लिए जो ग्रिप दिया गया है, वो हैंडल, वो काफ़ी अच्छे से इसको आप मूव कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह। और इसके जो नीचे में है वो आपको व्हील दिया गया है, जिसको आप इधर उधर करने में आसानी होगी, आप अपने washing machine को एडजस्ट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं अब इसके फंक्शंस को कि ऊपर में क्या-क्या इसके आपको मिल जाता है कंट्रोल करने के लिए washing machine को। तो यहाँ पर आपको जो मिल जाता है वो पाइप से आप पानी ले सकते हैं, इसके अंदर आपको पाइप मिलेगा। तो वो भी मैं सबसे पहले आपको वही दिखा देता हूँ कि पाइप कहाँ है, ये रहा। तो दोस्तों ये है वो चीज़ जो कि आपको washing machine के साथ मिल जाता है। तो दोस्तों ये है इनलेट होस, जिसका आप यूज़ करके इसके अंदर पानी आप डालेंगे तो टोटी में आप इसको ऐसे लगा सकते हैं और इसको आप इसके अंदर पानी ले सकते हैं इसका यूज़ करके। और दोस्तों ये है हमारा सेफ्टी लीड, जो कि हम ड्राई करते वक्त इसको इस्तेमाल करते हैं। तो ड्राई वाला जो हमारा एरिया है वो यहाँ पर है, इसको हम इसमें लगाएंगे और इस तरह से ये कपड़े के ऊपर रहता है और फिर इसको हम यूज़ करते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं इसके फंक्शंस की, जो कि कंट्रोल हमको देखने को मिलता है इसमें क्या-क्या है। तो यहाँ पर आपको जो है वॉश टाइमर है, जो कि आप इसको इस्तेमाल करके अपने टाइम को मतलब एडजस्ट कर सकते हैं कि आपको कितनी देर तक washing machine को यूज़ करना है कपड़े धोने के लिए। और यहाँ पर आप अपनी मशीन की जो पावर है वो कितना यूज़ करना चाहते हैं, यहाँ से आप इसको डिसाइड कर सकते हैं। स्टैंडर्ड मोड पर वैसे रहता है, आप इसको टफ मोड पर भी लेके जा सकते हैं। अगर आपके पास हैवी क्लॉथ्स हैं, जैसे कि आप कंबल धो रहे हो, तो आप इसमें धो सकते हो टफ मोड पे ले जा करके। और यहाँ से आप अपने जो इसमें पानी जो होते हैं वेस्टेज, उसको आप ड्रेन कर सकते हो, यहाँ से, यहाँ से आप निकाल सकते हैं। और फिर यहाँ पर जो आपको ये ऑप्शन मिलता है वो है स्पिनर। यहाँ से आप अपने जो ये ड्राई वाला एरिया है इसमें आप कपड़े को सुखाने के लिए इस्तेमाल करते हैं और इसमें आप यहाँ से टाइम सेट कर सकते हैं कि आप कितनी देर में इसको सुखाना चाहते हैं।
और इसमें आपको ब्रेकर भी लगा रहता है। अगर आप इसको खोलते हैं इसको, तो आपका जो स्पिन अगर ऑन है तो वो ऑफ हो जाता है, तो ये ऑटो कट होता है इसमें। तो दोस्तों अगर आप इसमें और फीचर्स की मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं जिसका आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हार्ड वाटर वॉश लिखा हुआ है, इजी ड्राई लीड है, और भी काफ़ी चीज़ें हैं जो कि काफ़ी इसके बारे में आपको मिल जाएंगी जानकारी। तो चलिए दोस्तों मैं इसके बैक साइड के भी आपको दिखाता हूँ कि इसका बैक साइड कैसा है। तो दोस्तों आप बैक साइड का इसका डिज़ाइन देख सकते हैं और यहाँ पर आपको जो ड्रेन होस है वो पाइप मिल जाता है। यहाँ से आपका जो वेस्टेज होता है पानी का वो यहाँ से आप इसको निकाल सकते हैं। इसमें बस एक चीज़ मेरे को जो है वो सही नहीं लगी, इसमें जो है गैप वो पूरा मतलब है कि इसमें चूहा आराम से जा सकता है, तो इसमें दे देना चाहिए था टी वगैरह या कुछ जो कि चूहा इसमें ना घुस पाए। और इसकी जो वायर की जो केबल है वो भी काफ़ी लंबी है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर सॉकेट इससे ज़्यादा दूर है तो आपको दिक्कत आ सकती है, नहीं तो काफ़ी लंबा है वैसे इसका वायर। और यहाँ पर आपको कंपनी का जो डिटेल है वहाँ पर मिल जाएगा कस्टमर केयर नंबर, जिससे आप कोई भी इंक्वायरी ले सकते हैं या इनके सर्विस को के लिए इनको कॉल कर सकते हैं। और भी इसकी मैं चीज़ों की बात करूँ तो यहाँ पर मैं एक चीज़ बताना भूल गया था। यहाँ पर आपको मिल जाता है जो पानी का जो इसमें जो इनलेट होस है, इसको यूज़ करके पानी किस तरफ लेना चाहते हैं, तो ये इसको इस्तेमाल करके आप डिसाइड कर सकते हैं कि आप ड्राई करना चाहते हैं या वॉश। वॉश के लिए आपको इस तरफ रखना है और स्पिन करना चाहते हैं या ड्राई करना चाहते हैं तो आप इसका इस्तेमाल करके यहाँ पर पानी आएगा। तो चलिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कि ये अंदर से कैसा है। तो दोस्तों ये आप अंदर का भी एरिया देख सकते हैं और यहाँ जो साइड में आपको जो मिलता है ये है ओवरफ्लो चैनल, और इस तरफ में जो आपको मिलता है वो है मैजिक फ़िल्टर। तो मैं इसको ऑन करके भी आपको दिखाऊंगा कि ये कैसा दिखता है। तो आप देख सकते हैं कि ये किस तरह से इसको घुमा रहा है और इसमें आपका कपड़े इसमें अच्छे से साफ़ हो जाएगा। और यहाँ से आप इसकी पावर को एडजस्ट कर सकते हैं कि आप कितना पावर इसकी यूज़ करना चाहते हैं। तो चलिए मैं आपको स्पिन भी दिखाता हूँ। ये है स्पिन का एरिया, जहाँ पर आप अपने कपड़े को सुखाने के लिए इस्तेमाल करेंगे इसको। और इसको भी मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। दोस्तों इसको बंद किए बिना ये नहीं ऑन होता है।
तो दोस्तों ये हो गया है ऑन। अब फिर इसको अगर हम गलती से ऐसे खोलते हैं तो फिर ये बंद हो जाता है, इसमें ब्रेक लग जाता है। लेकिन ऐसे ज़्यादातर यूज़ ना करें क्योंकि इसकी जो होती है मशीन ख़राब होने के ज़्यादा मतलब चांसेस होते हैं, तो इसलिए इसको आप पूरी तरह ऑफ कर लें और फिर इसको ओपन करें आप। तो चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की कि ये कितने का आता है ये washing machine. तो दोस्तों अगर आप 7.5 केजी का washing machine लेते हैं तो आपको साढ़े सात हज़ार रुपये का लगभग पड़ता है, और अगर आप 8.5 केजी का लेते हैं तो वो आपको दस हज़ार रुपये का पड़ जाता है। तो दोस्तों जो मैंने लिया है वो है 8.5 केजी का, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। अगर आप भी लेना चाहते हैं ऐसा washing machine तो दोस्तों मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जा कर के इसको प्राइस देख सकते हैं और वहां से परचेस भी कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।